Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे AIBE17 admit card verification के बारे में, उसका प्रोसेस हम जानेंगे और बेरेक्ट्स के बारे में भी हम आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, हम डिस्कस करेंगे AIB card verification, इसका प्रोसेस हम किस तरीके से आप लोगों को वेरिफिकेशन करना है एडमिट कार्ड का। सबसे पहले तो देखिए, बहुत सारे कैंडिडेट्स का ये कमेंट्स थे कल कि हमारा जो वेरिफिकेशन है वो हो ही नहीं पा रहा है, वहाँ पर ऑप्शन ही नहीं शो हो रहा है। तो गाइज़ देखिए, जैसा कि Bci हेल्प डेस्क ने बोला था कि आप जो है मंडे तक का वेट कीजिए, मंडे को आप लोग ट्राई कीजिए, आप लोगों का हो जाएगा। एंड अब हम डिस्कस करेंगे STEPS कि आप लोगों को किस तरीके से वहाँ पर लॉगिन वगैरह करना है। फर्स्ट स्टेप आप लोगों को फॉलो करना है। सबसे पहले आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है बार काउंसिल ऑफ इंडिया की, जो है all India bar examination dot com पर। सेकेंड स्टेप आता है on the home page. Home page पर आप लोगों को क्लिक करना है, फिर वहाँ पर लॉगिन करना है with registration number. Registration number आप लोगों को पता होगा, वो वहाँ पर पुट करना है and password to AIB account. ठीक है, फर्स्ट स्टेप में आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना, होम पेज, फिर लॉगिन करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है। थर्ड स्टेप आप लोगों को करना है now click on AIBE17 admit card verification link. फिर आप लोगों को थर्ड स्टेप में AIBE17 admit card verification link पर क्लिक करना है। और फोर्थ स्टेप में आप लोगों को go through all details mentioned, make correction if any. And fifth step, now save the details by clicking on submit button. तो देखिए, ये जो मैंने आप लोगों को स्टेप बताए हैं, जब आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे ईजिली आप लोगों को समझ आ जाएंगे। और फिर लॉगिन करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, फिर AIB admit card verification link पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को ये देखना है कि हमारे एडमिट कार्ड में कोई जो हमने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था उसमें कोई मिस्टेक तो नहीं है। बेसिकली उसमें आप लोगों को क्या चेक करना होता है, आपने अपना नेम, फादर्स नेम्स या फिर कोई आपने अपना एनरोलमेंट नंबर वगैरह कुछ गलत मेंशन तो नहीं कर दिया है। अपना सेंटर देखना है आप लोगों को। अगर आप लोगों को अपना सेंटर भी चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हो। इसकी जो वेरिफिकेशन डेट है वो 21 से स्टार्ट हो गई थी एंड लास्ट डेट जो है इसकी 25 है। इसके बाद जो है आप कोई भी वेरिफिकेशन नहीं कर पाओगे अपने एडमिट कार्ड में। इससे अच्छा है आप अभी कुछ जो डेज़ मिले हैं इनमें ही अपना वेरिफिकेशन कर लीजिए। जो भी मिस्टेक्स आप लोगों से हो गई थी अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम, वो आप जो है इन दिनों में कर सकते हो। और या फिर आप लोगों ने अपने नेम में मिस्टेक कर दी या फिर डेट ऑफ बर्थ में या फिर लोकेशन में जो भी आप लोगों ने मिस्टेक की है वो आप इसमें करेक्ट कर सकते हो। अगर फिर भी बाय चांस अगर नहीं किसी की साइट जो ओपन हो रही है, नहीं किसी का लिंक जनरेट हो रहा है, तो आप लोगों के पास एक फिर लास्ट ऑप्शन बचता है। ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, वहाँ पर नीचे आप लोगों को कुछ हेल्पलाइन नंबर दिए होते हैं, उन पर आप कॉल कीजिए। जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा, मल्टीपल नंबर्स यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं उन्होंने, यहाँ किसी पर भी आप कॉल कर करके पूछ सकते हो। अगर फिर भी नहीं होता है तो आप उनको मेल सेंड कर सकते हो। मेल भी आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहे होगी, B C I help desk C B T exams dot in, इस पर आप जो अपनी क्वेरी है वो यहाँ पर आप डाल सकते हो, करेक्शन की है या फिर कोई भी। वैसे मैंने आप लोगों को STEPS बता दिए हैं, होप सो आप लोग समझ गए होंगे इस STEPS को। अब हम डिस्कस करते हैं बेरेक्ट्स के बारे में, क्योंकि बेरेक्ट्स भी बहुत बड़ा इशू बना हुआ है कैंडिडेट्स के लिए। देखिए न्यू नोटिफिकेशन है, हमने कल भी डिस्कस किया था, बट एक और है ये, newly fresh no pen pencil marks on the pages are allowed. देखिए इतना तो कोई भी ऐसी कोई भी बेरेक्ट नहीं मिलेगी जिसमें कोई पेन पेंसिल मार्क्स नहीं होंगे, वो अलाउड है, ऐसा कुछ नहीं होता। If candidates found with all bare acts with pen pencils case possible, ठीक है। Bare acts without short notes are allowed, जैसा कि मैंने कल भी बताया था, कमेंट्स बॉक्स में भी मेंशन किया था कि आप लोगों के जो बेरेक्ट्स हैं वो विदाउट शॉर्ट नोट्स अलाउड हैं। एंड शॉर्ट नोट्स का भी मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताई थी, कितने कैंडिडेट होते हैं चेक क्या पता ना भी करे तो आप ले जा सकते हैं at your own risk. Carry minimum and useful bare acts, ये भी हमने डिस्कस किया था। फोटोकॉपीज जो है वो अलाउड नहीं है, फुल्ली प्रोहिबिटेड है। Bare acts with minimum foot notes are sold by publishers are allowed, ठीक है। मिनिमम फुट नोट्स वाले जो हैं बेरेक्ट्स वो अलाउड हैं। और bare acts with detailed notes, digest manuals with notes, books are not allowed. अगर कोई डिटेल्स नोट्स वगैरह मेंशन है बेरेक्ट्स में तो वो अलाउड नहीं है, फुल्ली प्रोहिबिटेड है। और बुक्स वगैरह भी वहाँ पर अलाउड नहीं है। तो ये जो सोर्स है हमने लिया है बिल्कुल official help Bci help desk से। Admit card verification को लेकर जो है कैंडिडेट्स को क्वायरी बहुत ज़्यादा है कि हम कर नहीं पा रहे हैं, लिंक जनरेट नहीं हो रहा है, हमें ये इशू फेस करनी पड़ रही है, तो किस तरीके से वो ठीक होगा। तो आप लोग जो है अपना, अगर किसी का आज भी नहीं हो रहा है और कल भी नहीं हुआ था, तो प्लीज़ आप जो है मंडे को डू इट ऑन मंडे, आप कल कर लीजिए इसको, क्या पता आप लोगों का हो जाए। एंड ये भी एक क्वायरी है कि अगर जिसके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई मिस्टेक नहीं हुई थी, क्या उसको भी वेरिफिकेशन करने की नीड है? तो देखिए आप लोग जिनकी मिस्टेक नहीं भी हुई थी वो भी वेरिफिकेशन कीजिए, बिकॉज इससे क्या है आप लोगों को क्लियरिटी मिलेगी कि आप लोगों ने कोई भी मिस्टेक अपने, अ, जो है एप्लीकेशन फॉर्म में नहीं की थी। तो सभी कैंडिडेट्स जो अपने वेरिफिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट कीजिए। सारे प्रोसेस अगर आप जो जो वो बोलते हैं करेंगे तो इससे आप लोगों को ही बेनिफिट है। फिर अगर आप लोगों की कोई मिस्टेक नहीं होगी तो रिजल्ट में भी कोई डिले नहीं होगा, ईजिली आप लोगों का रिजल्ट निकल जाएगा। ठीक है, आप लोग उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर अपना पासवर्ड डालिए। पासवर्ड डालने के बाद जो है अपना जो एडमिट कार्ड वेरिफिकेशन लिंक है उस पर क्लिक कीजिए, अपनी जो भी मिस्टेक्स है उसको करेक्ट कीजिए। फिर भी नहीं होती है तो हेल्पलाइन नंबर है, उनकी मेल है, उन पर कीजिए। ठीक है, फिर वहीं से आप लोगों का सोल्यूशन निकलेगा और कोई भी सोल्यूशन नहीं है इसका। ठीक है, तो बाकी अगर आप ये करोगे तो ईज़िली आप लोगों का हो जाएगा। बेरेट्स का भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी है कि जो नई पब्लिशर्स की बुक्स जो हैं वो परचेज़ कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी बेरेट्स आप लोगों के पास है वो आप एग्ज़ाम में ले जाइए और उनसे अपना एग्ज़ाम कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप सारी की सारी बेरेट्स एग्ज़ाम में लेकर के जाइए, जो मेन मेन है जिनका आप जो ज़्यादा वेटेज वाले वो अपनी बेरेट्स वहाँ पर लेके जाइए, जिससे आप लोगों को बेनिफिट हो, वो वाली चीज़ें। ठीक है, तो गाइस होप सो आप लोगों को ये एडमिट कार्ड वेरिफिकेशन का प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों को फिर भी कोई क्वायरी है इस चीज़ को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, तो गाइस होप सो आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.